बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, how are you? My name is Azra Parveen और आप देख रहे हैं चैनल Math ki dunia with azra। आज की जो हमारा एक्सरसाइज है वो है 1.2 एक्सरसाइज, जो कि हम लेक्चर जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं प्री नाइन्थ का। ठीक है, प्री नाइन्थ का मैं, अ, करवा रही हूँ। तो इसमें exercise 1.2 एक्सरसाइज में है कैलकुलेट करना है जेड बार हर एक क्वेश्चन का। ठीक है, जो भी क्वेश्चन है हर एक क्वेश्चन का जेड बार निकालेंगे, फिर इसी क्वेश्चन का जेड प्लस जेड बार निकालेंगे। ठीक है, फिर इसी क्वेश्चन का ही z प्लस z बार निकालेंगे। ठीक है, प्लस और माइनस भी निकालेंगे दोनों का, दोनों का। ठीक है, तो क्वेश्चन जो है वो सोल्व करते हैं हम। तो अभी तक जिन लोगों ने मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो लेक्चर है मेरे पास, ये क्वेश्चन मेरे पास गिवन भी है, iota, अ, जेड बार जो है वो माइनस का iota है। ठीक है, जेड बार जो है वो iota है। अब हमने निकालना है, पहला पार्ट हमारे पास क्या है, हमारे पास पहला पार्ट हम सोल्व कर रहे हैं। पहला पार्ट हमारे पास है जेड बार। ठीक है, जेड बार। तो जेड बार कैसे निकालते हैं स्टूडेंट्स? जेड बार ऐसे निकालते हैं, जो iota का जो साइन होगा ना वो प्लस का है तो माइनस में हो जाएगा चेंज, अगर माइनस का है तो प्लस में हो जाएगा। अब देखें iota का जो साइन है वो माइनस का है तो ये प्लस का हो जाएगा, प्लस का iota आ जाएगा। ठीक है, पहला हमारा कवर हो गया है। अब हम करते हैं बी पार्ट। बी पार्ट में मेरे पास है z प्लस z बार। ठीक है, z प्लस z बार। अब देखें हमारे पास वैल्यूज गिवन है, z की वैल्यू क्या है, सबसे पहले क्या आ रहा है, z है। ठीक है, z की वैल्यूज क्या है, माइनस का iota, यही है ना, माइनस का iota। अब z बार हमने निकाला है प्लस का iota और साथ ही ये प्लस भी है। ठीक है, प्लस का iota। अब ये माइनस का है, ये प्लस का है, तो ये कट गया। ठीक है, आंसर क्या आ गया, z आ गया। किसका आंसर आया है, z प्लस z बार का आंसर जो है वो 0 आया है। ठीक है, नेक्स्ट हम करते हैं question number C, part number जो है इसका भी सोल्व करना है, z माइनस z बार। ठीक है, तो फिर हमने वैल्यूज निकाली हुई है, z की हमारे पास गिवन है वैल्यूज, माइनस का iota है, ये वाला माइनस आ गया है। ठीक है, और z बार का आंसर क्या आया है, प्लस का iota। ठीक है, प्लस का iota आ गया है।
तो अब देखें स्टूडेंट्स, इसका कोफिशिएंट क्या है? वन। इसका कोफिशिएंट क्या है? वन। जब हम प्लस माइनस करते हैं तो कोफिशिएंट को प्लस माइनस करते होते हैं, तो इसका कोफिशिएंट भी वन है, इसका कोफिशिएंट भी वन है। माइनस वन और माइनस वन, माइनस का टू और साथ आ गया iota, ठीक है, माइनस का टू iota. तो ये किसका आंसर आया है? Z माइनस जेड बार का। तो ये हमने पूरा क्वेश्चन जो है वो सोल्व कर लिया है। अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट करते हैं question number two. Question number two हमारे पास है z is equal to two plus iota. हमने निकालना है पार्ट ए के अंदर, हमने क्या निकालना है? पार्ट ए में हमने z बार निकालना है, ठीक है, z बार निकालना है। तो स्टूडेंट्स z तो हमारे पास ये है, तो z बार निकालेंगे तो हमारे पास क्या होगा? आप ऐसे भी लिख सकते हैं टू प्लस iota, क्योंकि बार निकालने तो ऐसे हमने इस पे बार आ गया, मतलब इसके ऊपर भी बार आ गया, ठीक है, z का बार आ गया। अब जो कि मैंने कहा है iota का जो साइन होगा वो चेंज होगा, हर वैल्यू के जो सामने साइन होता है वो उसका साइन है। अब टू का साइन यहाँ पे कोई साइन नहीं है तो प्लस है, iota का साइन ये वाला प्लस है, ये टू वैसे ही रहेगा, iota का साइन क्या है? प्लस है, तो ये माइनस में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर, मतलब इसी इसी क्वेश्चन को बी पार्ट इसका करते हैं। पहले हमारे पास क्या है? Z है, ठीक है, Z ये किसके इक्वल है? टू प्लस iota के, टू प्लस iota के, ठीक है, ये वाला प्लस आ गया। अब z बार किसके इक्वल निकाला है? टू माइनस iota के, ऐसे ही ये z की वैल्यूज आ गई, ये z बार की वैल्यूज आ गई। अब देखें ये माइनस का है, ये प्लस का है, कैंसिल हो गया, प्लस माइनस कैंसिल हो जाते हैं ना। अब ये प्लस का भी टू है और प्लस का टू है, तो ये हमारे पास आ गया फोर। किसका आंसर आया है? Z प्लस z बार का, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं question number, part number C solve करते हैं इसी क्वेश्चन को। तो ये क्वेश्चन है हमारे पास z माइनस z बार, ठीक है, z माइनस z बार। अब स्टूडेंट्स देखें z किसके इक्वल है? z इसी के इक्वल है ना, टू प्लस iota, ठीक है। ये माइनस है ये वाली, मैं माइनस यहाँ पे बाहर लिख रही हूँ क्योंकि जब भी कोई माइनस आ जाए तो बाहर लिख लें ताकि कंफ्यूजन ना हो। ये वाली मैंने माइनस यहाँ पे लिख लिया। अब z बार किसके इक्वल निकाला है हमने? टू माइनस iota के, ठीक है। तो अब देखें टू प्लस iota वैसे ही आ गया। अब माइनस बाहर है तो अंदर वाली अलामतें चेंज हो जाएगी, minus plus minus two और माइनस माइनस प्लस iota. अब ये माइनस का टू, ये प्लस का टू कैंसिल हो गया है, ठीक है। अब इसका कोफिशिएंट भी वन है और इसका कोफिशिएंट भी वन है, तो टू iota आ गया है। किसका आंसर आया है? Z माइनस जी बार का, ठीक है, इसका। तो ये हमारा पा, हमारे पास जो है वो ए बी और सी पार्ट हमने कंप्लीट कर लिया है जी। तो स्टूडेंट्स ये वाले मैंने एक्सरसाइज जो है ये वाली मैंने की है, इसमें से ये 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 दो मैंने पार्ट कर दिए हैं। नेक्स्ट की वीडियो में मैंने ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट मैंने करवाना है। तो आई होप स्टूडेंट्स आप लोगों को इन क्वेश्चन की समझ आ गई होगी। अगर आप लोगों को समझ आ गई है तो वेल एंड गुड। अगर जिन लोगों को समझ नहीं आई तो मतलब वो आ, मुझे कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं जहाँ से समझ नहीं आई। आप बार बार वीडियो देखें, आपको समझ आ जाएगी, ठीक है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।